नेक्स्ट गवर्नर जनरल के रूप में लॉर्ड डलहौजी जो हैं 1848 में earl of Dalhousie governor general बनकर भारत आएंगे। उनका शासनकाल जो है आधुनिक इतिहास में एक स्मरणीय काल रहा है, क्योंकि उसने युद्ध व व्यवगत के सिद्धांत को आधार पर अंग्रेजी साम्राज्य का विस्तार करते हुए अनेक महत्वपूर्ण सुधार कार्यों को संपन्न किया था। डलहौजी के समय में अंग्रेजों द्वारा प्राप्त की गई अगर महत्वपूर्ण सफलताओं की बात की जाए तो नंबर वन अगर बात करें तो द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध इनके काल में हुआ था। 1848 से 49 तक पंजाब का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर लिया गया। डलहौजी की ये पहली सफलता थी। मुल्तान के गवर्नर मूलराज के विद्रोह को दो अंग्रेजी अधिकारियों की हत्या और हजारों के सिख गवर्नर जो थे हमारे चतर सिंह के विद्रोह ने पंजाब में सर्वत्र अंग्रेज विरुद्ध की स्थिति पैदा कर दी थी। अतः डलहौजी ने द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध के पश्चात 29 मार्च 1849 की घोषणा द्वारा पंजाब का विलय किया गया। महाराजा दिलीप सिंह को पेंशन दे दी गई और इस युद्ध के विषय में डलहौजी ने कहा है कि सिखों ने युद्ध मांगा था, यह एक प्रतिशोध सहित लड़ा जाएगा। तो इस प्रकार से द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध खत्म होता है। सेकंड बात करें तो डलहौजी ने सिक्किम पर दो अंग्रेजी डॉक्टरों के साथ दुर्व्यवहार का आरोप लगाकर अधिकार कर लिया था। यह घटना 1850 के समथिंग की है और हुआ ये था, सिक्किम में उस वक्त चौंगियाल शासक थे और उनके दरबार में दो डॉक्टर जूते पहन के चले गए थे, तो राजा ने उन्हें बाहर निकाल दिया था। डॉक्टर आए और सिक्किम के बारे में जो घटनाक्रम था इसके बारे में डलहौजी को जानकारी दी। डलहौजी ने इस छोटी सी बात को अपमान मानते हुए सिक्किम पर हमला कर दिया और सिक्किम को जीत लिया। तो इस प्रकार से अगली बात करें, लोअर बर्मा तथा पीगू का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय भी डलहौजी के समय में ही किया गया था। उसके समय में ही द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध लड़ा गया, जिसका परिणाम था कि बर्मा की हार तथा लोअर बर्मा और पीगू को अंग्रेजी साम्राज्य में विलय कर लिया गया। तो भारत की जो भौगोलिक सीमाएं थी वहाँ तक भारत का विस्तार हो गया और 1852 तक ये विस्तार पूरा फैल चुका था। डलहौजी के शासनकाल में एक सिद्धांत आया जिसको कहते हैं व्यपगत का सिद्धांत, इंग्लिश में कहते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। और इस सिद्धांत के आधार पर अधिक जो है डलहौजी को याद किया जाता है। भारतीय रियासतों को इसने तीन भागों में बांटा था। आपको ये याद रखना चाहिए कि व्यपगत के सिद्धांत की जो तीन अलग-अलग हमारे पास रियासतें आने वाली हैं, पहली है ऐसा वर्ग या ऐसी रियासतें जो शामिल की जाएंगी पहले वर्ग में जिन्हें न तो अंग्रेज़ों के अधीन स्वीकार की गई थी, मतलब ऐसी रियासतें जिन्होंने ना तो अंग्रेज़ों की अधीनता स्वीकार की थी और ना ही ये अंग्रेज़ों को कभी कर देती थी। दूसरी रियासतों में इसने ऐसे लोगों को शामिल किया, ऐसी रियासतों को शामिल किया जो पहले से मुग़ल एवं पेशवाओं के अधीन थी।
और वर्तमान समय में अंग्रेजों के ये अधीनस्थ हो गई थी। तो इस प्रकार से दूसरी रियासतें थी। तीसरी रियासतें इसने बोला कि ऐसी रियासतें जो अंग्रेजों से सनद प्राप्त करती हैं और अंग्रेजों के अधीन हैं। तो यहाँ पर डलहौजी ने तय किया कि प्रथम वर्ग या जो पहली श्रेणी की रियासतें हैं उनको गोद लेने का अधिकार हम नहीं छीन सकते, जबकि दूसरा वर्ग और तीसरे वर्ग के अंतर्गत आने वाली जितनी भी रियासतें हैं आ, हमारी आज्ञा से ही गोद लेने का उनको अधिकार मिलेगा, ऐसा डलहौजी ने बोला। और हम इस मामले में अनुमति भी दे सकते हैं और अनुमति नहीं भी दे सकते हैं। वैसा प्रयास जो है अनुमति देने का ही रहेगा, परंतु तीसरी श्रेणी या वर्ग में जो रियासतें आती हैं उनको उत्तराधिकार में या गोद लेने की अनुमति कदापि नहीं दी जाएगी। तो इस प्रकार का पूरा प्रावधान किया गया। भारतीय रियासतों को इन तीन वर्गों में विभाजित करना डलहौजी ने अपनी मर्जी से किया था। तो इस प्रकार डलहौजी ने अपनी विलय नीति से भारत की प्राकृतिक सीमाओं तक अंग्रेजी साम्राज्य का विस्तार कर दिया था। अब बात करते हैं पेशवाओं की। तो सबसे पहले पेशवा बाजीराव द्वितीय 1853 में इसकी मृत्यु होने के बाद इसका जो दत्तक पुत्र था नाना साहेब, उसको डलहौजी ने पेंशन देने से मना कर दिया और ये कहा कि जो पेंशन अंग्रेज बाजीराव को देते थे वो उसकी व्यक्तिगत पर्सनल पेंशन थी, ये पेशवा पद की पेंशन नहीं थी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि नाना साहब को पेंशन देने से मना किसने किया, तो लॉर्ड डलहौजी ने किया। लॉर्ड डलहौजी के समय धार्मिक निर्योग्यता अधिनियम 1856 पारित किया गया था और इस अधिनियम के अनुसार ईसाई धर्म स्वीकार करने वाले उत्तराधिकारियों को उनके पूर्वजों की संपत्ति से वंचित नहीं किया जाएगा, ऐसा प्रावधान धार्मिक निर्योग्यता अधिनियम 1856 में किया गया था। डलहौजी ने जो हमारे प्रशासनिक सुधारों की अगर बात करें तो उसने कई प्रशासनिक सुधार किए, जैसे बंगाल में एक लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति की और उन नए प्रदेशों जिन्हें हाल ही में ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया था को डलहौजी ने सीधे प्रशासन की व्यवस्था की, जिसे नॉन रेगुलेशन प्रणाली कहा गया। इसके अंतर्गत नियुक्त कमिश्नरों को प्रत्यक्ष रूप से गवर्नर जनरल के प्रति उत्तरदायी बनाया गया। जैसे आज है कि जितने भी हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं वो डायरेक्टली राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होते हैं। अगली बात करते हैं सैन्य सुधारों के अंतर्गत। तो डलहौजी ने तोपखानों के मुख्यालय को कलकत्ता से कहाँ स्थानांतरित किया? मेरठ स्थानांतरित किया। सेना का मुख्यालय इसने कहाँ स्थानांतरित किया? तो बहुत अच्छी जगह स्थानांतरित करेगा, शिमला में। तो सेना का मुख्यालय शिमला में स्थापित कर दिया इसने। और डलहौजी ने 1856 में ये सभी कार्य किए थे। डलहौजी ने सेना में भारतीय सैनिकों की कटौती कर दी। अच्छा, अगर ये भारतीय सैनिकों की कटौती करेगा तो अब किसकी वृद्धि करेगा? ब्रिटिश सैनिकों की वृद्धि करेगा। उसने पंजाब में नई अनियमित सेना का गठन किया एवं गोरखा रेजिमेंट के सैनिकों की संख्या में भी वृद्धि कर दी। तो इस प्रकार से सैनिक सुधार हो गए। शिक्षा संबंधी सुधारों की अगर बात करी जाए तो डलहौजी ने 1854 में वुड डिस्पैच को लागू किया।
प्राथमिक शिक्षा के लेकर विद्यालय स्तरीय शिक्षा के लिए एक व्यापक योजना बनाई गई। इसके तहत जिलों में एंग्लो वर्नाकुलर स्कूल, प्रमुख नगरों में सरकारी कॉलेज तथा तीन प्रेसिडेंसी कोलकाता, मद्रास और बम्बई में एक एक विश्वविद्यालय स्थापित किए गए, ऐसा इसने प्रावधान किया। साथ ही प्रत्येक प्रदेश में एक शिक्षा निदेशक नियुक्त भी इसने किया। प्रेसिडेंसियों में स्थापित जो विश्वविद्यालय थे लंदन विश्वविद्यालय के आधार पर बनाए गए थे। बात करते हैं डलहौजी को रेलवे का जनक भी माना जाता है, क्योंकि उसके प्रयत्नों के फलस्वरूप ही महाराष्ट्र में 1853 में बम्बई से थाने तक प्रथम रेलगाड़ी चलाई गई थी। रेल व्यवस्था डलहौजी के व्यक्तिगत प्रयासों का प्रतिफल थी। अंग्रेजों ने इसमें खूब पूंजी लगाई। डलहे जो डलहौजी है को भारत में विद्युत तार की शुरुआत करने का श्रेय भी प्राप्त होता है। डाक विभाग में सुधार करते हुए डलहौजी ने 1854 में एक नया पोस्ट ऑफिस एक्ट पास किया। इस एक्ट के तहत तीनों प्रेसिडेंसियों में एक एक महानिदेशक की नियुक्ति करने की व्यवस्था की गई थी। देश के अंदर दो पैसे की दर से पत्र भेजने की व्यवस्था भी की गई। पहली बार डलहौजी ने भारत में डाक टिकटों का प्रचलन भी किया। इससे पहले जो डाक थी वो फ्री में जाती थी, अब इसने दो पैसे की व्यवस्था कर दी, तो यहाँ से भी रेवेन्यू आएगा सरकार को। डलहौजी ने पृथक रूप से भारत में पहली बार सार्वजनिक निर्माण विभाग, जिसको पीडब्ल्यूडी कहते हैं, की स्थापना की। गंगा नहर का निर्माण कर 8 अप्रैल 1854 को उसने सिंचाई के लिए खोल दिया गया। पंजाब में बारी दोआब नहर का निर्माण कार्य भी इसने शुरू करवाया। डलहौजी ने ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण कार्य भी पुनः शुरू करवाया था। अगर वाणिज्यिक सुधारों की बात करें तो वाणिज्यिक सुधारों के अंतर्गत बंदरगाहों को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए खोल दिया गया। कराची, कलकत्ता एवं बम्बई बंदरगाहों को आधुनिक बनाने का प्रयास किया गया। एक कमिश्नर की रिपोर्ट के आधार पर डलहौजी ने 1854 में एक स्वतंत्र विभाग के रूप में सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना भी की थी। तो इस प्रकार से आपके डलहौजी ने बहुत सारे काम किए हैं। तो सबसे ज़्यादा प्रश्न डलहौजी से आएंगे। इसके बाद आने वाले होंगे लॉर्ड कैनिंग, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद आएंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम समझेंगे भारत के गवर्नर जनरल और वायसराय के बारे में। तो पार्ट सी का इंतज़ार कीजिए और जब तक जो डलहौजी वाला पार्ट है इसको आप कंठस्थ याद कीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा प्रश्न इस पार्ट से पूछे जाते हैं। तो दोस्तों जुड़े रहिए हमारे साथ और सुनते रहिए सूर्यवंशी एकेडमी का यूट्यूब चैनल। तब तक के लिए।